दोपहर का समय था और खाने को भी कुछ नहीं था और मेरी बेटी जो दो साल की है उसको बहुत ज़ोर से भूख लग गई थी तो उसने खाने का डिमांड कर दिया। फिर मैंने भी एक जुगाड़ लगाया, एक ऐसा स्नैक्स उसे बना कर दिया जो कि बहुत ही हेल्दी है। तो चलिए आइए इसकी मेकिंग देखते हैं। तो कैसे हैं आप लोग? अगर आप भी चाहते हैं अपने बच्चे के लिए कुछ ऐसा बनाना तो मेरे साथ इस वीडियो में अंत तक बने रहिए और देखिए कि मैंने कैसे बनाया है। तो सबसे पहले ये मैंने सूजी ले लिया था। मैं सूजी को अच्छे से देख रही थी कि इसमें किसी तरह का कोई भी ये कीड़ा या फिर कुछ भी ऐसा ना हो कि बच्चे को ख़राबी करे। मैं जब भी अपनी बेटी के लिए खाना बनाती हूँ, हर चीज़ दो तीन बार इंस्पेक्शन करने के बाद ही बनाती हूँ, क्योंकि मुझे ये, क्योंकि वो एक तो है कि वो थोड़ा सा खाती है, दूसरा है कि अगर वो जो खाती है वो भी अगर हेल्दी या फिर अच्छा ना हो तो वो फिर उसका मन ही नहीं करेगा खाना खाने के लिए। तो अभी उसका एक एज ऐसा है कि उसको खाने की तरफ़ अट्रैक्ट करना है। वो जितना अच्छा खाएगी, वो जितना अच्छा ये डिमांड करेगी खाने के लिए, वो उसके सेहत के लिए उतना ही अच्छा है। तो आज टोटली ये जो रेसिपी है उसी के लिए। फिर मैंने इसमें थोड़ा सा बेसन डाला है। तो एक तो सूजी बहुत लाइट वेट होता है, बहुत हेल्दी होता है बच्चों के लिए, और दूसरा बेसन बेसन भी बहुत इसका बेनिफिट्स है। तो ये मैंने दोनों को ले लिया है। अब हम लोग दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और हल्का सा एक पिंच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक पिंच बस। मैंने सिर्फ एक पिंच हल्दी ये ये पाउडर ये डाल दिया, थोड़ा सा इसमें ज़ीरा पाउडर डाल दिया, जीरा पेट के लिए भी अच्छा होता है। फिर उसके बाद मैंने इसमें पानी मिला के और थोड़ा सा दूध मिला के इसे अच्छे से एक घोल बना लिया था। वैसे आप एक चीज़ ये भी कर सकते हैं कि अगर आपका बच्चे को खाने में ये थोड़ा चटपटा चाहिए तो आप उसमें मैगी मसाला मिला सकते हो। ऐसे ये तो अभी छोटी है तो इसका इतना डिमांड है नहीं, तो मैंने इसमें थोड़ा सा चाट मसाला ऐड कर दिया था। अब इसे आप चम्मच के हेल्प से बना लें। अगर आप बच्चों के लिए कुछ बना रहे तो ये कोशिश कीजिए कि हाथ का यूज़ बहुत कम करें। मैं इसीलिए चम्मच का ही यूज़ करी, चम्मच से ही अच्छे से इससे फेंट रही थी। और ऐसे भी कुछ भी फेंटने वाला होता, अगर जब ऐसा कंडीशन आ जाता कि मैं नहीं फेंट पाऊँ तो भी मैं हाथ लगाती हूँ, नहीं तो मैं हाथ नहीं लगाती, मैं चम्मच का ही यूज़ करती हूँ फेंटने के लिए। मैंने एक बार सोचा हाथ लगा के भी कि हाथ से ही करती हूँ, लेकिन फिर मुझे लगा कि नहीं, ये सही नहीं है, चम्मच से ही करना चाहिए। तो और इसमें ये मैंने एक छोटा हिस्सा प्याज का काट के डाल दिया कि इस, इसमें उसे सादापन ना लगे, थोड़ा सा अच्छा क्रंचीपन लगे। और फिर उसके बाद इसमें हल्का सा दूध मिलाया, क्योंकि वो दूध दूध भी कर रही थी, तो मैंने कहा कि देखो मैंने इसमें दूध भी डाल दिया ना, अब तुम दूध भी पी लोगी, तो वो खुश हो गई।
तो फिर इसके बाद एक एक ये ये तवे पे हम लोग थोड़ा सा घी डालेंगे। आप घी में बनाने का कोशिश कीजिएगा। मैंने भी घी में ही बनाया था। घी पे घी डाल के अच्छे से जब वो गर्म हो जाए तो उसके बाद हम लोग को इस बैटर को अच्छे से तवे पे पूरा फैला लेना, पतला कर लेना। अगर मोटा रहेगा तो बच्चे को दिक्कत होगा खाने में। मैंने पतला पतला बनाया था कि इसे प्रॉब्लम ना हो खाने में। और फिर इसके बाद इसे हम लोग को medium low to medium flame पे अच्छे तरीके से पकाना है कि ये अच्छी तरीके से पक भी जाए और दिखने में भी अच्छा लगे और और जो आपका बच्चा है वो अच्छे से खाए। तो ये देखिए, मेरा बैटर अच्छे तरीके से तैयार हुआ था और ये बिल्कुल भी तवे में स्टिकी नहीं हुआ है। और इसमें मैं हल्का सा सिर्फ़ रिफाइन ऑयल डाल रही थी कि कि मतलब जो भी कमी पूरी रह गई है, क्योंकि ऊपर से घी डालने पे क्या होता है, घी को गर्म करना पड़ता है। अब घी गर्म करने के लिए मेरे पास अभी सुविधा नहीं था, इसीलिए मैंने थोड़ा सा रिफाइन ऊपर से ही डाल दिया। ये वैसे ये टोटली ही घी घी में ही ये बना हुआ है, क्योंकि मैं अपने बेटी को ये ज़्यादा रिफ़ाइन नहीं देती हूँ। अभी जो रिफ़ाइन है वो हम लोग तो अच्छे तरीके से पचा ही नहीं पाते, वो तो बच्ची ही है। तो इसीलिए बस रिफ़ाइन को हल्का सा मैंने उसे सिर्फ़ ये क्रंचीनेस आने के लिए दिया था। और फिर इसके बाद हम लोग का जो बाकी का बैटर है, वैसे ही हम लोग इसे ये तवे पे ये ये डाल लेंगे। और अगर आपके बच्चे को केचप पसंद है तो आप केचप के साथ दे दो, या होममेड टमाटर की चटनी है तो उसके साथ दे दो, या फिर जो भी चीज़ वो ये मांगे आप उसके साथ इसे खाने के लिए ये दे दो। अगर किसी दिन आपके यहाँ ये सुबह में अगर आप कुछ ना बना पाओ अपने बच्चों के लिए तो ये बना के दे सकते हो, शाम के स्नैक्स में दे सकते हो। फिर उसके बाद आप दोपहर में अगर कभी वो ये उसका पेट ना भरे तो तब भी आप ये दे सकते हो। तो मतलब ये ऑल इन वन है, आप जब भी चाहो इसे बना के उसे दे सकते हो। तो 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 मेरी बेटी का ये one of the favourite food है। ये जब भी बनता है तो वो बहुत मन से खाती है और ये एक ऐसा है कि ये हेल्थ हेल्थ के लिए भी उसका अच्छा है और वो उसे पसंद भी है। तो ये मेरे लिए प्लस पॉइंट हो गया कि मुझे ज़्यादा ये उसके पीछे लगना नहीं पड़ता कि तुम खा लो, नहीं खा लो। और एक चीज़ आप ध्यान दीजिए कि मैं इसे बस हल्का ही पका रही हूँ। हल्का मतलब कि पक तो पूरा रहा है, लेकिन इसे ज़्यादा ब्राउन नहीं कर रही हूँ, लाइट ब्राउन कर रही हूँ, क्योंकि ये उसके लिए अच्छा है। तो आप भी ऐसे ही बनाइए, अपने बच्चे को खिलाइए। Thank you.